श्री गणेशाय नमः। श्री जानकी वल्लभो विजयते। वर्णानामर्थसंघानां रसानां छंदसामपि मंगलानां च कर्तारो वंदे वाणी विनायको। अर्थात अक्षरों, अर्थ समूहों, रसों, छंदों और मंगलों की करने वाली सरस्वती जी और गणेश जी की मैं वंदना करता हूँ। बंदो गुरुपद कंज कृपा सिंधु नर रूप हरे, महामोह तम पुंज जासु बचन रवि करनी कर। अर्थात मैं उन गुरु महाराज के चरण कमल की वंदना करता हूँ जो कृपा के समुद्र और नर रूप में श्री हरि ही हैं और जिनके वचन महामोह रूपी घने अंधकार के नाश करने वाले के लिए सूर्य किरणों के समूह हैं। आइए सुनते हैं संतवाणी में अगली कड़ी। वैष्णवों को जो एक जाति मानता है, शालग्राम को जो एक पाषाण समझता है, सदगुरु को जो एक मनुष्य मानता है, उसने कुछ न समझा। जो निज सत्ता छोड़कर पराधीनता में जा फंसा, उसे स्वप्न में भी सुख की वार्ता नहीं मिलती। जो धन के लोभ में फंसा हुआ है, उसे कल्पांत में भी मुक्ति नहीं मिलती। जो सर्वदा स्त्रीकामी है, उसे परमार्थ या आत्मबोध नहीं मिल सकता। जब सूर्य नारायण प्राची दिशा में आते हैं, तब तारे अस्त हो जाते हैं। वैसे ही भक्ति के प्रबोध काल में कामादि को होली जलानी पड़ती है। सत्य के समान कोई तप नहीं, सत्य के समान कोई जप नहीं। सत्य से सदरूप प्राप्त होता है, सत्य से साधक निष्पाप हो जाते हैं। वर्णों के चाहे वर्णों में सॉरी माफ़ करेंगे, वर्णों में चाहे कोई सबसे श्रेष्ठ क्यों न हो, यदि वह हरिचरणों से विमुख है तो उससे वह चांडाल श्रेष्ठ है जो प्रेम से भगवत जन भगवत भजन करता है। अंतः शुद्धि का मुख्य साधन हरि कीर्तन है। नाम के समान कोई और साधन नहीं है। भक्त जहाँ रहता है वहाँ सभी दिशाएँ सुखमय हो जाती है। वह जहाँ खड़ा होता है वहाँ सुख से महासुख आकर रहता है। अभिमान का सर्वदा त्याग करना चाहिए। संपूर्ण अभिमान को त्याग कर प्रभु की शरण में जाने से तुम जन्म मरण आदि के द्वंद्वों से तर जाओगे। जो हृदयस्थ है उसकी शरण लो। प्रभु की प्राप्ति में सबसे बड़ा बाधक है अभिमान। प्रभु की शरण में जाने से प्रभु का सारा बल प्राप्त हो जाता है, सारा भव भय भाग जाता है, कली काल कांपने लगता है। समर्पण का सरल उपाय नाम स्मरण है। नाम स्मरण से पाप भस्म हो जाते हैं। सकाम नाम स्मरण करने से वह नाम जो इच्छा हो वह पूरी कर देता है। निष्काम नाम स्मरण करने से वह नाम पाप को भस्म कर देता है।
मन के कृष्णार्पण होने से भक्ति उल्लासित होती है। अष्ट महासिद्धियाँ भक्त के चरणों में लौटा करती हैं, वह उनकी ओर देखता तक नहीं। जिस भक्त को प्रभु की भक्ति प्राप्त हो जाती है, उसके सभी व्यापार भगवताकार हो जाते हैं। भक्त जिस ओर रहता है, वह दिशा श्री कृष्ण बन जाती है। जब भोजन करने बैठता है, तब उसके लिए श्रीहरि ही षटरस हो जाते हैं। उसे जल पिलाने के लिए प्रभु ही जल बन जाते हैं। जब भक्त पैदल चलता है तो शांति पद पद पर उसके लिए मृदु पदासन बिछाती है और उसकी आरती उतारती है। शम दम आज्ञाकारी सेवक होकर भक्त के द्वार पर हाथ जोड़े खड़े रहते हैं। रिद्धि सिद्धि दासी बनकर घर में काम करने लगती है। विवेक टहलुआ तो सदा हाजिर ही रहता है। भक्त के प्रत्येक शब्द से प्रभु की ही वार्ता उठती है और श्रोता सुनकर तल्लीन हो जाते हैं। चारों मुक्ति मिलकर के भक्त के घर पानी भरती है और श्री के साथ श्री हरि भी उनकी सेवा में लगे रहते हैं। औरों की बात ही क्या है, भक्त भगवान की आत्मा है, वह भगवान का जीवन है, प्राण है। प्रभु पूर्णतः भक्त के अंदर हैं और भक्त पूर्णतः भगवान के अंदर हैं। साधनों में मुख्य साधन श्री हरि की भक्ति ही है। भक्ति में भी नाम कीर्तन विशेष है। नाम से चित्त शुद्धि होती है, साधकों को स्वरूप स्थिति प्राप्त होती है। नाम जैसा और कोई साधन नहीं। नाम से भवबंधन कष्ट जाते कट जाते हैं। मन ने सबको बांध रखा है, मन को बांधना आसान नहीं। मन ने देवताओं को पस्त कर डाला, वह इंद्रियों को क्या समझता है। मन की मार बड़ी ज़बरदस्त है, मन के सामने कौन ठहर सकता है। हीरे से हीरा काटा जा सकता है, वैसे ही मन से मन पकड़ा जाता है। पर यह भी सब तब होता है जब पूर्ण श्री हरि कृपा होती है। मन ही मन का बोधक, मन ही मन का साधक और मन ही मन का बाधक, मन ही मन का घातक होता है। अष्टांग योग, वेदाध्ययन, सत्यवचन तथा अन्य जो साधन है, वह साधनों से जो कुछ मिलता है वह सब भगवत भजन से मिलता है। निरपेक्ष ही धीर होता है, धैर्य उसके चरण छूता है। जो अधीर है उससे निरपेक्षता नहीं होती। कोटि कोटि जन्मों के अनुभव के बाद निरपेक्षता आती है। निरपेक्षता से बढ़कर और कोई साधन नहीं।